परिचय। परी अपने माता पिता के साथ शहर में रहती है। वह गर्मियों की छुट्टी में गाँव जा रही है, जहाँ उसके दादा दादी रहते हैं। वह पहली बार किसी भारतीय गाँव में जा रही है। रेलवे स्टेशन से अपने दादा दादी के गाँव जाते वक्त रास्ते में उसे एक बरगद के पेड़ के नीचे बैठे पाँच बुज़ुर्ग लोग दिखे। वे सभी उनके सामने खड़े एक आदमी की बात सुन रहे थे। उसे जिज्ञासा हुई कि वहाँ क्या हो रहा है। उसके पिता ने बताया कि ये सभी बुज़ुर्ग ग्राम पंचायत के सदस्य हैं और ग्रामवासियों की किसी समस्या को हल कर रहे हैं। इस पाठ में आप ग्राम पंचायत के कार्य के बारे में पढ़ेंगे। आओ सीखें। ग्राम पंचायत की संरचना बताना। ग्राम पंचायत के प्रकार्यों को बताना। ग्राम पंचायत क्या है? हम जानते हैं कि प्रदेशों और केंद्र शासित प्रदेशों की सरकार अपने शहरों की कानून व्यवस्था और उनमें रहने वाले नागरिकों की जरूरतों की देखभाल करती है। हमारे दिमाग में प्रश्न उठता है, गाँवों की कानून व्यवस्था और उनमें रहने वाले ग्रामवासियों की जरूरतों की देखभाल कौन करता है? उत्तर है, स्थानीय ग्राम सरकार, जिसे हम ग्राम पंचायत कहते हैं। वह इन दोनों प्रकार्यों को निभाती है। आइए ग्राम पंचायत की संरचना को विस्तार से समझें। ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत किसी गाँव की स्थानीय सरकार होती है। यह ग्रामवासियों के वोट से चुने गए सदस्यों से बनती है। ये चुनाव हर साल होते हैं। जिसकी भी उम्र 18 वर्ष से ज़्यादा है, वह चुनाव में वोट डाल सकता है। ग्राम पंचायत के सदस्य। ग्राम पंचायत में पाँच सदस्य होते हैं। ग्राम पंचायत के मुखिया को ग्राम प्रधान या सरपंच कहते हैं। किसी ग्राम पंचायत का सरपंच महिला या पुरुष हो सकते हैं। ग्राम पंचायत के सदस्य ग्रामवासियों की समस्याओं को हल करने के लिए सभी काम करते हैं। पंचायत, ज़मीन, पानी और दूसरे मामलों से जुड़ी ग्रामवासियों की समस्या को हल करती है।
ग्राम पंचायत के प्रकार। ग्राम पंचायत गाँव की सफ़ाई की देखभाल करती है। यह गाँव में पानी के वितरण की व्यवस्था को सुनिश्चित करती है। यह गाँव में सड़क, गलियों और उचित प्रकाश की व्यवस्था की देखरेख करती है। यह गाँव में बच्चों और प्रौढ़ की शिक्षा के लिए व्यवस्था करती हैं। ग्राम पंचायत के प्रकार। ग्राम पंचायत ग्रामवासियों को सामुदायिक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता सुविधाएँ प्रदान करती हैं और ग्रामवासियों के लिए स्वास्थ्य कार्यक्रमों का आयोजन करती हैं। यह गाँव में कानून व्यवस्था भी बनाए रखती हैं। इन सभी प्रकार्यों के लिए ग्राम पंचायत को राज्य सरकार से निधि मिलती है। हमने क्या चर्चा की? ग्राम या गाँव पंचायत गाँव की स्थानीय सरकार होती है। ग्राम पंचायत में पाँच सदस्य होते हैं, जिनका मुखिया सरपंच होता है। ग्राम पंचायत के सदस्य गाँव की समस्याओं को हल करने के लिए सभा करते हैं। गाँव के समुचित रखरखाव की ज़िम्मेदारी ग्राम पंचायत की होती है।